इसे सागर वद्यप्रदेश से पुलकित ने पुछा है क्या चेतना का उदेश्य केवल परमात्मा की ओर गमन करना ही है? पहली बात समझो, चेतना क्या है? जैसे सूरज से किर्णे निकलती है, ऐसे ही हमारी आत्मा से चेतना निकलती है. आत्मा सूरज की तरह है, चेतना किर्ण की तरह है, और ये जो हमारी चेतना है, अलग-अलग तलो क्रिकाम करती है, हमारी चेतना के साथ तल है. अलग शरीर है, दूसरा इंद्रियां है, तीसरा प्राण है, चोथा हिर्दय है, पांचवा मन, बुद्धी, ऐसा कहलो, छठा अस्मिता है, और सात्मा आत्मा है. तो अलग-अलग तल से जब हमारी चेतना प्रिकट होती है, तो उसका अलग-अलग कारे है, और इस तरह, जैसे मालो शरीर है, तो शरीर का क्या काम होगा? हम फिजिकल वर्ग करते हैं. इंद्रियां क्या करती है? वो भोग का मजा लेती है, जैसे दर्शन का मजा लेती है, स्वाद का मजा लेती है उसी तरह से प्राण किया है प्राण से स्वास चलता है आरोग और स्वास्ते का बनता है हमारा स्वास्त रहते हैं हमारे शरीर में हिर्दय धरकता है रक्त का संचालन होता है यह हमारे प्राण का काम है और उसी तरह हमारा हिर्दय वो फीलिंग में जी जो आप सबारा है उसी तरह से हमारा मन समार्ज से जुढ़ता है, लोगों से इंट्रेक्शन करता है, संबाद करता है, मन का ही एक हिस्सा दूंदी निश्चित रुप से जब हम कोई कारे करना चाहद को दूंदी की जरूरत होती है. तो उसी तरह से असमिता है असमिता ध्यान में जाती है वहाँ से साक्षी है अब तुम पोछ़ते हो या और फिर जो आत्मा के तल पर जब हम जाते हैं तो शुद्ध आत्मा होने का प्योर आत्मा होने का मजा लेते हैं यह जो चेतना छटे तल पर जाती है, वो ध्यान में जाती है, वो समाधि में जाती है, और आत्मा अपने सोर्स पर चेतना लोट जाती है, और वहां होने का मज़ा लेती है, तो यह चेतना के अलग-अलग कारे हैं, लेकिन जो परमात्मा की खोज करती है, वह चेतना बड़े ह पाई स्टेंडर्ड की समझा होती है और मानवी मानवी चेतना का वह एक तरह से मुख्य उद्धिश मानवी चेतना का यह जैसे मान लो जंतु आइं जिव जंतु आई पेड़ पौदे उनका विकास इतना नहीं हुआ है कि उनकी चेतना परमात्मा के दिशा में गमन करें लेक अगर मनुश्य योनी में आये हो, अब तुम्हारी संभावना भी है, अब तुम्हारी योगिता भी है, अब तुम्हारी पात्रता भी है, अब तुम परमात्मा को जान सकते हो, अब तुम आत्मा को जान सकते हो, और इस तरह अगर मनुश्य योनी में आये हो, तुम्हारी चे जानतों के लिए आनंद और उद्शों में जीना है, सभी जीह जटवों के लिए अब आनंद के अलग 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 प्रकार है, सुख भी एक प्रकार का आनन्द है, प्लेजर जिसको कह सकते हैं उसी तरह से अपना happiness, मन के तल पर प्रसनता, उसी तरह से हिर्दय के तल पर प्रफुलता है, पर आत्मा के तल पर आनन्द है, तो सभी जीव जन्तु तो आनन्द को नहीं जान सकते हैं, लेकिन प्लेजर को, सुख को तो सभी जान सकते हैं, सुख में तो सभी रह सकते हैं, उसी तरह से मान लोग क मन के तल पर प्रसंद आता हो तो जन्तु भी मन के तल पर प्रसंद हो सकता है तो असली बात है कि ये स्विष्टी में ये सारे उपादान मौजूद है जिसे हर जीव जन्तु सुखी रह सकता है आनंदी तरह सकता है और उच्सों में जी सकता है ये गजब की बात है कि मनुष् स्वतंतरता दे गई है कि तूम जिदर जा अधिक अदिक यह मनोशिद्यों करता है और आंद की और जाना को दूर की दिशा मैं या इंट्रा करना करना शुरू कर देता है झालेश